Surveys and source of data in surveys. ये बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंटली यूज़ होने वाला मेथड है। इसमें इंफॉर्मेशन बड़ी जल्दी इकट्ठी हो जाती है। आप एक हज़ार लोगों को एक ही सवालनामा दे दें और वो सारा सर्वे जो है वो एक ही वक्त में हो जाएगा, एक घंटे में हो जाएगा, दो दिन में हो जाएगा, क्योंकि वो एक ही वक्त पे कर रहे होंगे, आपको बारी बारी नहीं जाना। ये कॉस्ट भी इसकी कम होती है, सस्ता मेथड है और टाइम भी कम लगता है। बहुत ज़्यादा डेटा इकट्ठा हो सकता है, बिगर सैंपल हो सकते हैं। ये ऑनलाइन भी हो सकता है, इन पर्सन भी हो सकता है, ऑन पेपर भी हो सकता है, ऑन कंप्यूटर भी हो सकता है। इसमें ग्रुप डाटा कलेक्शन बहुत आसान होती है। इसका डाटा क्वेश्चनियर के ज़रिए भी इकट्ठा किया जाता है, इन पर्सन भी दिए जा सकते हैं, मेल भी यानी सवालनामा आपको डाक के ज़रिए भी आ सकता है, और इंटरनेट पे ऑनलाइन जो बहुत बड़ी बड़ी क्रॉस कल्चरल स्टडीज़ हैं जिसमें हज़ारों के हिसाब से लोगों ने आंसर किए हुए हैं और उन स्कोर्स का उन्होंने एनालिसिस किए हुए हैं, वो अक्सर ऑनलाइन डाल दिए जाते हैं। कोविड से पहले भी हो रहा था कंट्रीज़ का बिग डेटा, लेकिन अब तो बहुत ज़्यादा रिसर्च जो है वो ऑनलाइन गूगल फॉर्म्स या ऑनलाइन क्वेश्चनियर्स के ज़रिए हो रही है। इंटरव्यूज़ भी सर्वे में किए जा सकते हैं, वो पर्सनल भी होते हैं, टेलीफोनिक भी होते हैं, टाइम ज़रा लेते हैं। न्यूज़पेपर Surveys भी होते हैं, ठीक है, जिसमें वो न्यूज़पेपर ही उस सर्वे को डिस्ट्रीब्यूट भी करता है और उन्हें वापस आ जाते हैं। डायरेक्ट सर्वे भी होता है और इनडायरेक्ट सर्वे भी होता है, जिसमें सवाल जो है वो उस तरह नहीं पूछे जा रहे होते। डायरेक्ट में इंटरव्यूअर की एक डायरेक्ट कम्युनिकेशन है, उनको बताता है जी हम ये कर रहे हैं, हम इसलिए कर रहे हैं, आपकी शमूलियत का शुक्रिया, और अगर आप नहीं करना चाहते तो आपको इजाज़त है कि आप ना करें, आपका डाटा हम किसी से शेयर नहीं करेंगे, आपका नाम भी नहीं आएगा इसमें, और आप इसमें कंफर्टेबल हैं तो हम आगे चलें। तो ये वो डायरेक्ट कम्युनिकेशन करता है सर्वे शुरू करने से पहले। इसमें फीडबैक भी हो जाता है कि आपका सवाल समझ नहीं आया या इस तरह। एक क्वेश्चन रिपीट भी किया जा सकता है अगर कोई पूछे। एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी कि ये इस लफ्ज़ का क्या मतलब है या आप क्या पूछ रहे हैं। जबकि जो इनडायरेक्ट है उसमें कोई पर्सनल इम्पैक्ट या इनपुट नहीं होती रिसर्चर की, उसकी कोई डायरेक्ट कम्युनिकेशन भी नहीं होती, वो बात भी नहीं करता, बस सवालनामा पहुंच जाता है पार्टिसिपेंट तक। ये थोड़ा इम्पर्सनल होता है, तो क्वेश्चंस करके और वापस कर दिए जाते हैं। ये नहीं है कि उस तरह रिसर्च हो नहीं रही या वो नहीं होनी चाहिए, उस तरह भी हो रही है और हो भी सकती है, लेकिन सिर्फ दोनों में जो फ़र्क है वो आपको बता रहे हैं।
मेल वाला मसलन इनडायरेक्ट है, ऑनलाइन भी इनडायरेक्ट, उसमें कोई पर्सनल इन्वॉल्वमेंट नहीं है, जो कुछ है उसके ऊपर लिखा है, आप वो पढ़ लेते हैं कि जी ये सवाल ऐसे आंसर करने हैं, ये आपके हकूक़ हैं, नहीं शामिल होना ना हो वगैरह। और ये इलेक्ट्रॉनिकली रिस्पॉन्डेंट्स को उनके होम पे, क्लासरूम पे या उनके दफ्तरों में भेज दिया जाता है और इस तरीके से भी Surveys जो है वो कंडक्ट किए जाते हैं क्रॉस कल्चरल में भी और बाकी तमाम साइंसेस में।